और बड़ी खबर जुनूभी कश्मीर से आ रही है जहाँ पर पुल्वामा के अंदर संच ओपरिशन चल रहा है और शोपिया के अंदर एंकाणटर शुरू हो गया है दो बड़ी खबरे इस वक्त साउथ कश्मीर से दो डिस्ट्रिक्स से आ रही है Twin Districts के अंदर Security Forces की कारवाई इस वक जारी है बड़ी खबर हम आपको बता रहे है पुलवामा और शोपिया से जहाँ पर इस वक एंकाउंटर शोपिया के अंदर शुरू हुआ है रेबन शोपिया का इलाका और दूसरी जानब शोपिया की साथ साथ पुलवामा का इलाका जहांपर Security Forces ने बभारा और गोसु इलाको को इस वक्त महासरे में लेकर तलाशी कारवाई शुरू की है Security Forces ने दोनों इलाकों के अंदर Milton 2 की मसंदिक का इतलात मिलने के बाद इन इलाकों का महासरा किया तलाशी कारवाई शुरू की और पुलवामा से इस वक्त खबर आ रही है जहांपर बभारा और गुसा नामी गाउं में इस वक्त सर्च ऑपरेशन Security Forces का जारी है तो दूसरी जाने शुपियां से खबर आ रही है कि जहांपर सर्च ऑपरेशन तो चल रहा था लेकिन अपसे थोड़ी देर पहले गोली की आवाज सुनाई दी गई है और सर्च ऑपरेशन एंकाउंटर में तबदील हुआ है और किसी के मारे जाने की खबर अभी तक सामने नहीं आई है लेकिन शुपियां का इलाका जहांपर Security Forces ने इस इलाके को महासरे में लिया था रेबन गाउं जहांपर मिल्टन टू की मौजूदगी की मुसंदिका इतलात मिली थी जिसके बाद ये एंकाउंटर शुरू हुआ है और इस पीच खबर ये आ रही है कि दूनों अतराफ से अब फाइरिंग यहांपर शुरू हुई है रेबन शोपियां के अंदर सेक्योटी फोर्सेज और मिल्टन टू के दर्मियान इस वक्त गुलियों का तबादला दून अतराफ से जारी है और पुलवावा के दो गाउं जहांपर वभारा और गुसु नामी गाउं गुजश्टा कई दिनों से साउथ कश्मीर के अंदर जो भी कश्मीर के मुखतलिफ इलाकों के अंदर सेक्योटी फोर्सेज की कारवाई चल रही है और इसी सिल्सले में आज भी सर्च ओपरेशन शुरू किया गया है मुखतलिफ इलाकों के अंदर जहांपर मिल्टेंटू के मोवमेंट्स या मौजूदगी की इतलात लगातार सेक्योरिटी फोर्सेज को मिलती रही है और इस वक्त सर्च ओपरेशन और दूसरे जिले के अंदर एंकाउंटर और गुजश्टा 15 से 20 दिनों के दौरान एंकाउंटर के साथ साथ जुनूबी कश्मीर के अंदर सर्च ओपरेशन भी दरजनों भर चलाए गए है और आज भी इसी कड़ी में इस वक्त पुलवामा क बभारा गुसू दू इलाके जहां पर सेक्यूर्टी फोर्सिज ने महासरा का तलाशी कारवाई शुरू की है और रेबन शोपियां से खबरारी के वहां पर एंकाउंटर शुरू हो गया है मजीद तफसिलात के अपने नुमाइंदे गाजी खुर्शित के पास चलते हैं ग कैसो का सिलसला है लगातार जारी रखे हुए है अब दिन किसी ने किसी इलाके का महासरा किया जाता है जबकि तलाशी कारवाईया भी अमल में लाई जा रही है वही आज भी पुलवामा के दो जहातों का महासरा इस वक्त जारी है एक बभारा गाउं है जबकि दूसरा मिलिटन्स के चुपे होने की इतला पहले से ही मिली थी कि अलाके में कुछ मिलिटन्स की मौजूगी है तो स्क्यूरिटी फॉर्सिज ने जब उस मुकाम तक तलाशी कारवाई के दोरान उस मुकाम तक पहुचने की कोशिश की जहां मिलिटन्स के मौजूद होने की इतला थी तो फॉर्ण मिलिटन्स की जानिब से कुछ फायर अंदर से आये तो ये जो फायरिंग का सिलसला दोनों तरफ से जो एनकाउंटर में तबदील हुआ और इस वक्त दोनों तरफ से ये फायरिंग का सिलसला शुरू हुआ है जिसकी वज़े से लोग गबरा के गरों से बाहर आये हैं तो इस वक्त रेबन गाउ में फोज और मिलिटन्स के दरमियान एनकाउंटर शुरू हुआ है और इलाके में गोलियों की गंगरे से अवाम काफी खौफ जदा है और अभी तक की जो इतला है एनकाउंटर इस वक्त चल रहा है अगर जो फायर रुक रुक के आ रहे में हिजबल मुजादीन से वाबस्ता दो मिलिटन्स की मौजूद होने की स्कूर्टी फोर्स गाजी पुलवामा के अंदर जो सर्च ऑपरेशन शुरू किया गया क्या वहां पर जो मामूल के मताविक सर्च ऑपरेशन होते हैं वो थी पेट्रोलिंग चल रही थी या फिर य इस तरह के जो आपरेशन चलाए जा रहे हैं ये तो लगातार कई दिनों से अभी जारी है और ये जो रूटीन होता है रूटीन ये जो मौमेट होती है स्कूर्टी फोर्स की जानिव से तो ये एक कैसों की सूरत में सामने आ रहा है और इस रूटीन ये जो मौमेट है इसम का सिलसला जारी रहता है बी अग्या ओंदann कि लाके में कुछ militants की मौजूद्गी है और बताया जाता है कि इलाके में security forces को यह इतला कि इलाके में एक यह दो से 3 militants वोने की जो इतला है उन्नी security forces को पहले इी मिली थी कि जिसकी वज़जसे इलाके को पहले से ही गेरे में लिया गया था तो फिर स्क्यूर्टी फोर्सिस ने यहां जब तलाशी कारवाया शुरू की जब कैसु किया गया तो उसके बाद तलाशी कारवाया शुरू होती है तो इसी हवाले से जब स्क्यूर्टी फोर्सिस उस मकाम तक पहुंचे जहां उ पर फिसमयेर के यह रहाईशे हैे उर्ड-खमी एक हूं-चिس is ug até लोगर्ए और गाजी यह तरह का रहाईशवी इसली को जन्गली मा आपको है शुरू हुआ लिक्ष नहीं करें तो फायरी यह रहाईशवी ओ्दंच है है और यहां पे गनी आबादी वाला इलाका है यहां पे काफी आबादी भी है और इस वक्त यह जो है को फिरास का माहूल है इलाके में लेकिन अगर बात करें यह जो इलाकी की आसपास के लोग है वो तो गबरा के पहले ही अपने गरों से बाहर निकल गए थे और जहां पे यह जो मिलिटर्ट को इतला मिली थी कि यहां मिलिटर्ट चुपे हैं, वहां से उन गरवालों को फॉरण गर से बाहर निकला गया, उन्हें से मुकाम तक पहुँचाया गया है. इंटरनेट सर्वेसिस क्या इलाके में अभी मुतल की गई हैं, जैसे ऑपरेशन से पहले आमतौर पर देखा जाते हैं? जैसे ही यह जो फाइरिंग की आवाजें शुरू ही, जैसे गोलियों का तबादला शुरू हुआ, तो फॉरण इंटरनेट को बंद किया गया है और इस वकत जिलेशिकें की बात करें तो इस वकत इंटरनेट बिलकुल मुतल हुआ है और सर्विस बिलकुल बंद हो ज़िया झालते हैं